नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। maharashtra में महाअघाड़ी की सरकार है। वहां पर ncp, congress और शिवसेना ने गठजोड़ कर कर maharashtra में अपनी सत्ता कायम की है। उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री पद पर धारण इसलिए ही हो पाए हैं कि वहां पर ncp और congress ने उनका साथ दिया है और साथ देकर सभी कामों में साथ-साथ करने का वादा भी किया है। लेकिन यहाँ पर उद्धव ठाकरे अपने रंग बदलते हुए दिखाई दे रहे हैं। जहां पहले भारतीय जनता पार्टी के खेमे में से कई ये बातें सामने आई थी कि ये गठबंधन ज्यादा दिनों तक चलने नहीं पाएगा, ये टूटने के कगार पर जरूर पहुंचेगा। कब पहुंचेगा ये तो वक्त नहीं था, लेकिन पहुंचेगा जरूर ऐसा कहा गया था। तब ncp शरद पवार की तरफ से, congress अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी और उद्धव ठाकरे जो maharashtra के मुख्यमंत्री है और शिवसेना के अध्यक्ष है, तो वहां पर यह कहा गया था कि ऐसा नहीं होगा, ये गठबंधन साबित करके दिखाएगा कि maharashtra में कितने सालों तक सत्ता में रह सकता है। लेकिन यहाँ पर उद्धव ठाकरे ही रंग बदलते हुए नजर आ रहे हैं। यह बात यह है कि मुस्लिम कोटे को लेकर आरक्षण की बात चल रही है और शिक्षा में मुस्लिम कोटे को आरक्षण देने की बात congress की तरफ से और ncp की तरफ से की गई थी। लेकिन यहाँ पर उद्धव ठाकरे ने यह कहा कि उनके पास इस तरह का प्रस्ताव ना तो आया है, अगर आएगा तो इसकी जांच पड़ताल पहले की जाएगी, इसको लेकर सतर्कता बनाई जाएगी और गंभीरता से सोचा जाएगा, तब सोचेंगे कि इसमें आरक्षण की बात की जाए या ना की जाए। लेकिन यहाँ पर चौंकाने वाली बात आप ये सोच सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी इनके इस दरार की वजह से फायदा उठाने के लिए तैयार हो चुकी है। यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के कुछ ऐसे नेता बोलते हुए नजर आए हैं कि अगर ncp और congress आपका साथ नहीं देती है और वो अड़ी रहती है कि मुस्लिम पक्ष को नौकरियों में आरक्षण देने की बात को लेकर अगर वो टिकी रहती हैं, तो अगर आप उनका साथ छोड़ते हैं तो भारतीय जनता पार्टी अभी भी तैयार है आपके साथ जुड़ने के लिए, आपका साथ देने के लिए। इसमें से नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के सुधीर मुनगंटीवार, उन्होंने ये बयान दिया है कि अगर राकांपा और congress अलग हटती हैं और इस मुद्दे पर अड़ी रहती हैं तो यहाँ पर हम आपका साथ देने के लिए तैयार हैं, आपके साथ गठजोड़ करने के लिए तैयार हैं, लेकिन आप इन दोनों पार्टी की बात बिल्कुल मत मानिए। और यहाँ पर उद्धव ठाकरे ने भी सबूत पेश किया है कि वो इस मुद्दे पर विचार नहीं करना चाहती है और इस मुद्दे पर प्रस्ताव पारित नहीं करना चाहती है, लेकिन यहाँ पर शरद पवार और सोनिया गांधी अड़े हुए हैं। दस प्रतिशत आरक्षण की बात की जा रही है maharashtra में मुस्लिम पक्ष को लेकर, लेकिन यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ये कहती है कि अल्पसंख्यकों को पहले से ही आरक्षण दे रखा है, इसमें ईसाई और मुस्लिम धर्म तो पहले से ही आते हैं, लेकिन अलग से शरद पवार और सोनिया गांधी क्यों मांग कर रही हैं? ये गलत है, ऐसी मांग नहीं करनी चाहिए और आरक्षण धर्म के आधार पर नहीं होना चाहिए। अब इन बातों को लेकर ये यहाँ पर आ रहे हैं जो धर्म के आधार पर पूरे देश को परेशान कर रहे हैं। अभी यहाँ पर ये देखना होगा कि क्या उद्धव ठाकरे इनकी बात मानते हैं या भारतीय जनता पार्टी का दामन थामते हैं, क्योंकि वहां से तो साफ तौर पर जाहिर हो चुका है कि वो उद्धव ठाकरे का साथ देने के लिए तैयार है, अगर ये दोनों पार्टियां उनका साथ छोड़ती हैं तो। अब इस मुद्दे पर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहें SPN9news।